अब देख रहे हैं Gossip Town और मैं हूँ आपके साथ ख्रतिका रादिका मर्चंट और अनंत अमाने की शादी होने वाली है और इन दोनों की शादी बहुत ही लेविश तरीके से होने वाली है कई भी VIP महमान की शादी का हिस्ता बनेगे लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ अनंत की मा और उनके पिता की शादी जब 49 साल पहले हुई थी तो दोनों कैसे लग रहे थे जी हाँ मैं बात कर रही हूँ अनंत की ममी नीता अमबानी और पापा मुकेश अमबानी की जो की अब रादिका के साथ ससुर बनने वाले हैं तो चलेए आपको वो तस्वीरे दिखा देते हैं जो की 49 साल पुरानी है जिसमें नीता अमबानी और मुकेश अमबानी साथ जन्मों के अटूब बंधन में बंदते नजर आ रहे हैं तस्वीरे आपकी स्क्रीम्स पर हैं बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं नीता अमबानी और मुकेश अमबानी अपनी शादी के इन पोटोस में नीता अमबानी ने अपनी शादी में साड़ी के साथ मैचिंग जूरी पहनी थी उनकी जो साड़ी थी वो सफेद और लाल रंकी थी बहुत खूबसूरत लग रही थी वो माते पर एक लाल बिंदी लगाई थी जो कि उनके लुक को कम्प्लीट कर रही थी बहुत ही सिंपल ब्राइड बनी थी नीता अमबानी बता देया को न्यूड मेकप किया था उन्होंने वही मांग में मांग ठीक का नजर आ रहा था नीता का जो ये दुलहन वाला लुक है ये सब को पसंद आ रहा है नीता मानी ने अपनी शादी में साड़ी के साथ मैचिंग जूलरी पहनी थी वो मिनिमम मेकप में नजर आ रही थी और बड़ी सी बिंदी उन्होंने माथे पर लगाई थी तस्वीरों में नीता मानी मुकेश अमबानी साथ फेरे लेते नजर आ रही है काफी खुबसूरत ये तस्वीरे हैं जो की फैंस दुआरा काफी पसंद की जा रही है नीता मुकेश के तीन बच्चे है अनन्त अमबानी, ईशा अमबानी और अकाश अमबानी अकाश और ईशा शादी हो चुकी है इन दोनों की तो वही अब अनन्त अमबानी शादी के अटूर बंधन में रादिका मर्चुन के साथ बंदने वाले हैं बता दे आपको कि उनकी शादी 1984 में हुई थी जी हाँ, नीता और मुकेश ने 1984 में शादी रचाई थी तीन बच्चे हुए और अनन्त अमबानी भी शादी के अटूर बंधन में बंदने वाले हैं उनकी शादी रादिका मर्चंट से हो रही हैं और इसी बीच नीता मुकेश की शादी की तस्वीरे वारल हो रही हैं आपको कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर बताएए इस वीडियो में ताही